हेलो वेल्कम तो मैं चैनल रीन चारूट यह आपके टुड़े की एनरजी और आपके पार्टने की करन्ट फीलिंग्स है अब क्या आपको यह पसंद आ रही होगी आपके साइन की जो टाइमिंग है वो कब से स्टार्ट हो रही है उसके हसाफ से आप लोग अगर आप से रजनेट करें तो मुझे ज़रू कमिट में बताएं अगर आप मेरी चानल पर नहीं तो इसको सब्सक्राइब करें और दूसरे चानल इसको भी सब्सक्राइब करें तो लेट सी के लेट सी किया मैसेज़ आते हैं फॉर आल अप यू ओके सो इरी स्टर्स जमना इस चैंसर लियूस विर्ग ग्यूस विर्ग लिप्रा स्कॉर्प यूस अजड़िटरियस और अपरिकॉर्प लिपर विर्ग लाइब के लिए अपके लिए क्या क्या मैसेज़स हैं तूड़े के हिसाफ से आपके और आपके पाटनर की फीलिंग्स के हिसाफ से स्टार्ट करेंगे फर्स साइन इस एवीज अगर लांग टाम नहीं तो शौट डिस्टेंस ट्रावल हो सकता है आपको कोई अपरचुनिटी आसकती है इसके लावर शौट डिस्टेंस ट्रावल भी हो सकता है अधरवाइस आप सकस्पुली अपने लाइफ में मूव ऑन कर रहे हैं मूव कर रहे हैं किसी हर्डल के पर खैर या फिर कोई वेहिकल है गाड़ी है जिसके हावाले से आप कंसर्ण है या तो आपने नई गाड़ी खरीदी है आप उस गाड़ी के हावाले से आपको कुछ कं गाड़ी इस प्रॉमलेंट है सफर गाड़ी या चीज़ें सकस्पुली मूव ऑन कर रहे हैं आपकी लाइफ में आज को दिन बगाएर किसी हर्डल के जैसे जैसे आप चाहेंगे पैसे वैसे चीज़ें होती रहेंगी बगार किसी हर्डल के आगे बढ़ते रहेंगे तो ले श्राय की बढ़ते हैं अपने आपको अपने प्रोटेक्शन पर जादा फोकस कर रहे हैं और आपको आपतो मूब ऑन करना चाहते हैं लेकिन वो परसे अपने आपको परेटेक्ष कर एक अपने एंद्वी इन फार्डली ओंडरी में और उनकी अभी यही एज़ी है कि वह आ इन नहीं करने देर अपनी लाइफ में और कुछ डिफेंसिव साइट पे रह रहे हैं लाइक उनकी इनरजी ही होगी कि अपने आपको प्रिटेक्ट करो और किसी इनराई जगडों में या किसी भी फजुलियात में ना पड़ो तो यह सिचुएशन हो सकती है अब देखते हैं क लगे वेपिशन ही कि एक बड़ा चेंज आनेवला है थो सकता है या जो शेचने हो रहा है पको पड़ा चैंज ला एक हम माइन के माइं को आईडिया भैढों सकता है अपको माइन है और वाले से आपका माइड चेंग हो रहा है यह डिवाइन टाइमिंग जो है आप होगसादा लगी कर सकते हैं और डिवाइन कलारटी आपका माइड चेंग हो रहा है किसी बात की clarity आपको कोई clarity मिल रही है आपको कोई clarity मिल रही है आपके पार्टने की current feelings क्या है for you आप लगी भी feel कर सकते हैं और आपके लिए जो divine timing है वो भी आपके favor में है किस्वा ओके टारस तो देखते हैं काफी पार्टने की feelings क्या है और आपके टारस पार्टने की feelings for today वाटारस पार्टने की feelings for today ऑखे तो यहां पर है king of source जब मैं शफलिंग करी थी इन एस फोर्स queen of source और अप king of source so definitely आपके partner भी कोई decision ले रहे हैं या तो आपसे कोई heart to heart conversation करें जिस आपका mind change करने के लिए वो ready हैं communicate करने के लिए और वो just emotionally नहीं सोच रहे हैं वो logically सोच रहे हैं और वो long term सोच रहे है अगर आपके mind को इनकी long term situation है जो वो सोच रहे हैं उसी ने change किया है so वो ready to communicate है अगर आप लोगी बात्चीत नहीं थी तो वो ready to communicate है उनके बार माईने बहुत सारे logical ideas आ रहे हैं और वो बहुत सारे talkative हो रहे हैं इस time पर बहुत सारी decisions ले रहे हैं बहुत सारी communication उनकी तरफ से आ रहे हो so अब चलते हैं Gemini's की तरफ Gemini's आपके लिए आपके लिए जो आज का दिन है वो है the world यहां पर आपके कोई completion हो रही है कुछ खत्म हो रहा है कुछ आज का दिन कुछ end करने का है like कोई project है जो के आज की दिन पे end हो रहा है या आपको उसका result मिट रहा है कि कोई process आपके लाइफ में बहुत अरसल से चल रहा है तो उसकी अब ending है like आपके लाइफ में कोई ऐसी चीज़ चल रही थी जिसको अब आप end होना चाहिए अब आपके माइड में यही बात आ रही कोई long distance relationship स्टार्ट हो सकता है आपको परसन आपके माइड में हो सकता है so देखते हैं कि आपके पार्टन की current feelings क्या है okay hangman आपके पार्टनर जब हो साथ वेटिंग पीरियट में है या था वो लाइक को किसी दूसरे perspective से देख रहे है stability बहुत slow आ रही है उनकी life में वो stable commitment आपकी तरफ से चाहते हैं लेकिन वो waiting पर ही है वो अभी भी यही खोईश कर रहे है वो अभी भी यही लगता है कि आप उनको commitment देंगे so आपकी तरफ से commitment आ रहे हैं लेकिन वो बहुत short life बहुत slow process के साथ है और आपके partner जो है वो बहुत long wait के बाद अब चीजों को दूसरे तरही को से देखना शुरू कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा waiting period है delays है बहुत ज़्यादा उनकी life में delays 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 को face करें stability की delays को face करें तो अभी भी उनके life में यही situation हो सकती है अभी भी वो यही face करें आज भी उनकी energy है सी होके वो यही सोच रहे है सब चलते हैं Cancers की तरह Cancers की तरह Cancers आपको दीन आज कैसा रहेगा कि आपको सभासाद confusion रहेगी आप एक चीज़ सोचते हैं आपके दूसरी चीज़ आपके mind में आ जाती है कोई idee को एक point पहीं आ पार है आपका mind जो है वो divide हो जाता है भी साथी आइडियाद में बहुत सारी situations में यह आपने partner के हावाले से अपने emotions के हावाले से अपने partner के पहुत सारी आपके जादा emotions के हावाले से आपने partner के तरफ आपके하기 कि आपको किसे कंसिडर करना चाहिए और यूर लव सिचुवेशन और अगर अपनी एमोशनल लाइफ के आपके पार्टनर के साथ आपकी एमोशनल लाइफ कुछ कंफ्यूजन में जा रही है तो आज का दिन भी बहुत था कंफ्यूज़ हो सकता है अब देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या इनर्जी से तो देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या इनर्जी से तो देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या इनर्जी से तो देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या इनर्जी से तो देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या है आपके social media पर stalk कर रहे हैं या भी वो दूसरे तरीकों से, दूसरे means से, like not directly, indirectly वो आपसे talk करने की कोशिश कर सकते हैं today ओके कैंसर्स, आप चलते हैं Leo's की तरफ, okay devil Leo's आप किसी हमाले से बहुत अपसेस्ट हो सकते हैं आपको बहुत दा या तो literally एक डियावलिक energy हो सकती है जो आप फील कर सकते हैं क्योंकि बैड एनर्जी भी हमाएं साथ होती हैं तो हमें उन बैड एनर्जी से, toxicity से, कभी कभी हमें बहुत दा एफेक्ट कर देती हैं तो हो सक सकता है कि आज के दिन आपका लियूज ऐसा हो कि आप कुछ, paranormal activities से आपको पाला पड़ सकता है paranormal activities उनको कहते हैं जो लोग नहीं समझते, magical, magics से आपका पाला पड़ सकता है जादू टोना, hope के ऐसा ना हो, ऐसा नहीं, अच्छी चीज़े होनी चाहिए, बुरी चीज़े नहीं होनी चाहिए, तो और यह ज़रीन ही है ऐसी कोई सी जो आपकी आर्प के एर्स गित का जो मा बहुत अपसेस्ट फेल कर सकते हैं किसी एक चीज़ के लिए अपनी unhealthy situation को बहुत जादा feel कर सकते हैं, अगर आपके पार्टनर की क्या energies हैं, डियो, okay death, so आपके पार्टनर बहुत जादा transformations से गुजर रही है, okay devil, again devil, आप और आपके पार्टनर की unhealthy situation और toxicity से गुजर रहें, devil for you and devil for your partner also आपके पार्टनर की करन एनरजी यही है वो सकता है आपके पार्टनर की एनरजी हो के वो किसी टांस्फोरमेशन से गुजर रहे हैं वो इस टॉक्सिसिती को कम करें आपके पार्टनर की टॉक्सिसिती आपको भी एफेक्ट कर सती है बहुत है एक रहे सब्सक्राइब में डॉक्सिती टॉक्सितों तो यह विंद के बन जोखने मीक है फिर में इनरजी से हैं यहां पर आप इस वक्त पील करें कि वेटिंग वेटिंग स्टेबिलिटी का वेट आप को इमनी जमा कर रहे थे तो आपको नहीं मिल यह स्टेबिलिटी नहीं है आपके लाइब में अभी मैं शफल कर रही थे तो मुझे टावर कार्ड मिला यह टावर तो इसका मतलब कि आपकी जो लाइफ पर वो स्टेबिल नहीं है आप आप की लाइफ में अनिस्टेबिलिटी है जिसको आप फेस कर रहे हैं और आप सीजों को बेदर होने का तद बजार कर रहे हैं वेगोस सो अनिस्टेबिलिटी है आपकी लाइफ में देखते हैं कि अगर अपने कोई प्रोजेक्ट पर काम किया है तो इसके मानी का वेट कर रहे हैं उसे तो इसमें डिलेज हो गए हो और आपने बहुत कुछ इन्वेस्ट किया है इस सिचोइशन में या किसी प्रोजेक्ट में उसक पाठर फेलिंग्स क्या है कि उसकानाश्य कोछिश कर रहे हों तो आपके manhole body a कि में आपके पारट ने आपके पारटे कि का the inch and by JOSH विल्कुल भी उन्मोस को ब्लाइन होने नहीं देना चाले चाले आपको अपने अपने मैसेज़े इंध्यवाद के लिए अगर ब्रेक अप सिच्वेशन ना तो आप लेफ्ट आउट ना कोल फील कर रहे हैं means कि अनस्टेबल फील कर अपने लाइफ में चाहे वो financial हो जाए वो relationship के अनस्टेबलिटी हो तो आप ये फील कर सकते हैं today ये ब्रेक अप सिच्वेशन को अगर ब्रेक अप है तो आप उसको बहुत ज़्यादा फील कर सकते हैं और आप फील कर सकते हैं कि अब अवे जा रहे हैं किसी से Unstability को बहुत ज़्यादा फिल कर सकते हैं आप अपने पार्टनर से अलग हो रहे हैं फुछ रोगों के लिए situation हो सकती है तो यह एक आपको दासी दे सकते हैं for today तो देखते ही कि आपकी पार्टनर की current feelings क्या है for you okay so five of month definitely two five is एक साथ है तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं वो किसी competition का शिकार है या पर किस जालसी का शिकार है या आपके साथ भी कोई fight हो सकती है कुछ clash हो सकते हैं clashes हैं तभी तो आप दोने इस तरह से feel करें तो आपके पार्टनर ही create कर सकते हैं so उनके energy भी थोड़ी जगड़े वाली हो सकती है okay अब चलते हैं Scorpio आपके पास जहाँ बहुत अच्छी energy है आप खुद में एक प्लिकेट energy feel कर सकते हैं आप किसी को प्लिकेट कर सकते हैं और कोई आप उदास हैं तो आप कोई आपको मना सकता है apology आ सकती है और बच्चों कोई बच्चा आपके life में है तो उसके साथ आपका time अच्छा गुजर सकता है so यहाँ पर apology expect कर सकते हैं और आपका खुद का जरसा हो सकते हैं कि आप चीजों को बहतर करने की कोशिश कर सकत लग बहुत अच्छी energies में हैं so आपके partner की क्या energies है Scorpio देखते हैं कि Scorpio partner की क्या energies है Scorpio के लिए दो card है Scorpio के पार्टर की current energy three of pentacles and the empress okay so आपके partner भी mutual understanding के साथ आपके साथ जह हो चल सकते हैं आज आप दोनों का mind जह हो सेम पेज पर हो सकता है और अगर आप उनको अच्छा जैसे दिखाते हैं तो वह भी आपको empress बन के दिखा सकते हैं और या मुझे रखता है कि कोई authority figure mother figure के साथ जह हो दुबार से understanding build up हो रही है आपकी today आज के दिन में या फिर अगर आप किसी ऐसे persons को admire करते हैं जो कि बहुत दा perfect है आपके साथ उनकी जह हो commitment level जह हो अच्छा जा सकता है today तो वह भी आपको empress बन के abundant आपको show कर सकते हैं अगर आप उनकी तरफ एक अच्छा कदम बढ़ाते हैं सो अब देखते हैं कि Sagittarius की क्या energy है तो justice balancing justice आपको किसी शीज की justice मिल रही है balance आ रहा है अगर आपके साथ कोई ना इंसाफ हो रही है तो उसमें आपको इंसाफ मिल रहा है okay justice again here definitely it's a balance day justice day आपके साथ justice हो सकती है like balancing situation आ सकती है for you कोई court case है तो वो आपको win करने के chances है और just आप अपने आप से भी balance इंसाफ करें हैं अपने आपको से इंसाफ करने की कुशिश करें so let's see के और आपको मिल रहा है अगर किसी नापसे unjust क्या था तो आपको हो सकता है कि आज की energy है यह होगे आपको मिल रहा है इंसाफ या आप दूसरों के साथ सब इंसाफ करने की कोशिश करें balance रखने की कोशिश करें environment में environment में balance रखना मुझे ज़्यादा डौ लगता है resonate तो देखते हैं कि आपके पार्टर की क्या current energy है Sagittarius Sagittarius के पार्टर की current energies क्या है Sagittarius partner current energy okay king of want कोई person हो सकता है current fire sign हो सकता है जो के prominent हो सकता है या फिर आपके person जो है कोई action ले रहे हैं towards you yeah कोई person आप यह हरफन का कार्ट दो बार आपके लिए आया है तो यह आपके लिए message है Sagittarius आपके partner जो है कमिटमेंट offer कर सकते हैं balance आ सकता है yeah so यहाँ बैलेंस आ रहे है for you commitment मिल रही है आपके stability कर सकते हैं कि stability offer कर सकता है वह person आपको like उनका mind ऐसा बन सकता है कि वह आपके साथ जो है marriage commitment रखना है long term commitment रखनी है उसके लिए वह bold steps भी ले रहे हैं और यही आपके लिए justice हो सकती है Sagittarius today उनका mind ऐसा बन सकता है कि वह आपके लिए bold steps लेने के बारे में सोच सकते हैं और ले भी सकते हैं कुछ लों के literally एक step है towards you so अब देखते हैं Capricorns की energies है Queen of Swords आप इसे बहुत बहुत दो लॉजिकल हो कि decisions ले सकते हैं आपकी communication effective हो सकते हैं आप जस्टो डोटोग बात करने वाले बन सकते हैं और फिर आपकी जो अंदर से बात निकलने लग जाती है एक दम से ऐसा time आता है ऐसा भी हो सकता है आपके लिए Capricorn और कोई आप किसी Libra से डील कर रहे हैं या फिर जावनाई Libra करी इसकोई एर साइन हो सकता है आप इस पर बहुत दा कम्मिनिकेट कर रहे हैं और logical decisions ले रहे हैं और इसमें emotions बिल्कुल भी शामिल नहीं है जुए है मैं आपकी पार्टन कि क्या करन्ट फेलिंग सेंवर यू यू है पर कॉट्ड पर्सस करन्ट फेलिंग का रहे हैं है और के पिल यू आपके पार्टनर इसवसेख बहुत अदा हम आपका ब्यूहँनली देहिंपील कर रहे वह वो, लाइक, सेपरेशन वाली एनरजी को बहुई दा defense कर सकते हैं, आजके दिन में, उनने को एक रेट हो सकता है अगर आप लोग裡面, अगर आप लोग IN-ेन हो वह दिए दो तो इह सेपरेशन बहुई दा वह सकता है चाहिए भाप माव को आपने, अपने लव को आपके लिए महसूस कर सकते हैं और जो आप लोगों के लॉस हुआ है उसको पे भी बहुत अनका फोकस हो सकता है तो यहां पर बहुत आपके पार्टनर अब चलते हैं एक्वेर्स के तब एक्वेर्स परसेंट आप भी इस वक्त किंग आफ सोर्स के इनरजी में आप भी लॉजिकल डिसीजन ही ले रहे हैं विदाउट एमोशन आप भी वह सब बाते कहने के मूड में हैं जो आपने कभी कहीं नहीं है और उसमें इमोशन फिल्कुल भी शामिल नहीं हैं एक सच कहना किसी को हर्ट करनी के लिए कुछ कहते हैं लाइक सीरियस स्टॉक्स औ तो सेवने स्टॉर्स का करड में आन सामने कारेए वह सो सकता है जब्यदा रहा है तमधू परोष स्टॉड़ करे अब तो सबस्ते ऐं कोद्क के रहे हैं एक conversation है जो के होनी जरूरी है आप दोने के दर्म्यान और ये conversation हो रही है सिर्फ आपकी energy ऐसी नहीं है कि आप ही truth कह रहे हैं आप ही logical हो की सोच रहे हैं आपके partner भी same page पे हैं और अगर आप सच कह रहे हैं तो वो भी सच कह रहे हैं हो सकता है heated debates हो जाए बहस हो जाए बहस मोबा प्रिफल रहना चाहिए जाएन को यने इसाब को आज हो आज हो दिखते है के Paul's क्याcke है और इस फिर में ऐनर्जील है तो इस फिर में बालता है तो पालता पाइसेसिस बहुत था पेशिंस है और अपने गद्वाशनेदा में बैलन्स है वो बैलन्स जाते है लेकशने बैलं और लेक बैलन्स आ रहे हैं आप खुद से मेडिटेट करके अपने आपको पेशिंस रख रहे हैं अपने एमोशन को बैलान्स रख रहे हैं आपको बहुत बादा पेशिंस दिखाना हो सकता है यह अपने इनरजी और सकता है अपको बैलन्स रहे हैं आपको पार्टनर की करन फीलिंग्स क्या है पाइसस पर यू आपको पार्टनर के बहुत रहे हैं और पार्टनर के बहुत हैं कोई रिस्क ले रहे हैं आप बढ़कुल नए clean slate से start करना चाहते हैं विद यू यह अब today They want to be free just like a child इसे पार के सबहें पेशाइबों इसे रहना आपनी पायरी जरो करें रही सब्क्राइबा इसे पना अिमॉशनल लाइब आपनी दिएिसनों कीक्स्लाइब था कुछ यह हुए को इनलो है को भी अप्सिडर कर रहे हों उनके लाइक में और भी ओ्प्शिंस हैं इनको वो can consider कर सकते हैं तो वो confused,ेत इपने emotions में आपके हवाले से का आपके बाले में क्या सोचते हैं इसलिए वो दूसरे तो लोगों की तरफ बी जा रहे हैं कि तो वह आपनी फीलिंग्स को उप्सप्लोर करने कि कोशिश करें कि किस के लिए उनके पास कैसी सिचूएशन है एक ठीडान लिएा इफ यह थी आपकी रिडिंग और देट वास्य रिडिंगे में आपके बिद् मिद्धी अचिंड आपकी रखने हैं